जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट 2023 में CUET का एग्जाम देने वाले, आज के वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फुल होने वाला है। History Domain Paper, ठीक है दोस्तों, जो भी स्टूडेंट History Domain Paper को सिलेक्ट किए, आज के वीडियो उन्हीं सभी छात्रों के लिए होने वाला है, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से हम लोगों ने हिस्ट्री का चैप्टर वन ईंटें मनके तथा अस्थियाँ अर्थात हड़प्पा सभ्यता है, इस चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो कि आपके CUET exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन्हीं सभी क्वेश्चन कवर कराएगा, ठीक है। यदि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि जो हड़प्पा सभ्यता है इस चैप्टर से आपका CUET exam में एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन है सिर्फ उन्हीं क्वेश्चन को कराएगा, ठीक है। बात करें दोस्तों हिस्ट्री में, तो हिस्ट्री में आपको टोटल वहाँ पे 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें से आपको 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। कितने चैप्टर पढ़ने दोस्तों, तो टोटल आपको 15 चैप्टर पढ़ना, ठीक है। तो मैं इस चैनल के माध्यम से हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दूंगा जो कि आपके CUET exam के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंटफुल होंगे, ठीक है। तो जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। दोस्तों तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं कि वीडियो को आधा अधूरा देकर छोड़ देते हैं। दोस्तों इससे आपका क्या होगा कि जो CUET का एग्जाम होगा, यदि आप इस एग्जाम को पास नहीं करते तो आपका कोई भी कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा। इसलिए दोस्तों ये एग्जाम को आपके लिए पास करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंटफुल हो जाता है, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज के सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया दोस्तों, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि किसने भारत में सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता की खुदाई की। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूजन हो सकता है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत में सबसे प्रथम हड़प्पा की खोज किसने कराया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, अलेक्जेंडर कनिंघम, ठीक है। आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि हड़प्पा का सबसे प्रथम जो खुदाई किसने किया, तो उस समय राइट आंसर दोस्तों दयाराम साहनी होता, जो कि उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में कराए थे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दूसरा में क्या आपसे पूछा गया कि इस सभ्यता के लोग कौन से भगवान की पूजा करते थे। दोस्तों आपको बताना कि जो हड़प्पा सभ्यता के लोग हैं ये कौन से भगवान की सबसे अधिक पूजा करते थे, तो दोस्तों ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा, शिव। जी हाँ दोस्तों, शिव जी की सबसे अधिक पूजा करते थे, ठीक है, हड़प्पा सभ्यता के लोग। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन तीसरा में क्या पूछा गया कि हड़प्पा सभ्यता के समाज बीज व मनके और किस देश में मिलते थे। दोस्तों हड़प्पा सभ्यता में ये जो सामान बीज और मनके का जो साक्ष्य मिला था वो इनमें से कौन से देश से मिला था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। तो ये जो साक्ष्य मिला था दोस्तों वो बहरीन से मिला था, ओमान से मिला था और मेसोपोटामिया से मिला था। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा। मेसोपोटामिया जो है दोस्तों वो विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता है जो कि दजला और फरात नदी के किनारे विकसित हुआ था, ठीक है। और दोस्तों दजला और फरात जो नदी है वो फारस की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। भारत की सबसे भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता है, ठीक है। बट आपसे विश्व की पूछा जाएगा तो उस समय मेसोपोटामिया राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे क्या पूछा गया कि हड़प्पा आवास कौन से दो भागों में विभाजित था? दोस्तों जो हड़प्पा के लोग रहते थे ये कौन से दो भागों में विभक्त थे? तो आप सभी को पता होगा कि हड़प्पा में दो प्रकार के वहाँ पे लोग रहते थे, ठीक है। एक ऊपरी शहर, एक निचला शहर, ठीक है, जिसे दुर्ग और निचला शहर कहा जाता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा, दुर्ग और निचला शहर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि हड़प्पा में औरतों की स्थिति कैसी थी? दोस्तों आपको बताना है कि जो हड़प्पा में औरत की स्थिति स्थिति थी वह कैसी थी? निम्न थी, मध्यम थी, अपमानित थी या फिर उच्च पद था, ठीक है। तो दोस्तों हड़प्पा सभ्यता में देखा जाता है तो औरतों की जो स्थिति थी वो उच्च पद थी। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। छठा क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि लोगों की आर्थिक समृद्धि का मुख्य व्यवसाय क्या था? दोस्तों ये जो हड़प्पा सभ्यता के लोगों का जो मुख्य व्यवसाय था ये क्या था? मछली पालन करना, बुनाई व कढ़ाई करना, पशुपालन व खेती करना या फिर कौशल विकास। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही आंसर होगा, पशुपालन और खेती करना इनका मुख्य व्यवसाय था। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि तांबा धातु कहाँ पाई गई? दोस्तों ये तांबा धातु का जो साक्ष्य मिला है ये इनमें से कौन से स्थान से मिला है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो तांबा धातु का जो साक्ष्य मिला था वो खेतड़ी से मिला था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एट में क्या पूछा गया कि कौन सा शहर हस्तशिल्प उद्योग के कारण विकसित हुआ? दोस्तों इनमें से कौन सा शहर जो है जो कि हस्तशिल्प उद्योग के लिए काफ़ी ज़्यादा विकसित हुआ? तो यहाँ पे सही आंसर जो है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चंदहुदड़ो, ठीक है। चंदहुदड़ो काफ़ी ज़्यादा विकसित हुआ था हस्तशिल्प हस्तशिल्प उद्योग के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि सेवेंथ सभ्यता। दोस्तों यहाँ सेवेंथ लिखने का मतलब है कि सिंधु घाटी सभ्यता की अधिकांश मुहरें किससे बनी थी? दोस्तों ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में मुहरे बने आए गए थे वो किससे बने थे? मिट्टी, सेलखड़ी, तांबा या फिर कांसा। तो आप सभी को पता होगा कि जो सिंधु घाटी सभ्यता जो मुहर बनी हुई थी वो सेलखड़ी से बना हुआ था। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन टेन में आपसे क्या पूछा गया दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता में कौन सा पशु पवित्र माना जाता था? दोस्तों आपको बताना है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है यहाँ पे कौन सा पशु है जिसको सबसे अधिक पवित्र माना जाता था, ठीक है। ऑप्शन ये गाय, गाय, भैंस, गेंडा या फिर कुब्बड़ वाला बैल, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही आंसर दोस्तों वो जो ऑप्शन नंबर डी कुब्बड़ वाला जो बैल था ये सबसे पवित्र पशु माना जाता था, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए बताए रहे ये सभी क्वेश्चन आपके CUET एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फुल होने वाले हैं, ठीक है। इसलिए आप सभी लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हर एक क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन इलेवन में क्या पूछा गया कि सिंधु वासियों का मुख्य खाद्यान्न कौन सा था? दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा है कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग मुख्य खाद्यान्न फसल था ये क्या था? गेहूं, जौ, दाल या फिर चावल, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा गेहूं, ठीक है। गेहूं इन लोगों के लिए खाद्यान्न फसल था, ठीक है। दोस्तों वहाँ पे बहुत सारे फसलों का उत्पादन किया जाता था, ठीक है। बट यहाँ पे आपको प्रमुख पूछा गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा।
ट्वेल्व क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का निम्न से किस देश में व्यापार नहीं था। दोस्तों आपको बताना कि ये जो सिंधु घाटी सभ्यता है इनमें से कौन सा देश के साथ उनका कोई भी व्यापार नहीं होता था, ठीक है। तो ये जो इंग्लैंड है दोस्तों इस देश के साथ कोई भी व्यापार नहीं होता था। बाकी ये जो सभी देश है मिस्र, इराक और अफगानिस्तान, इन सभी देशों से व्यापार होता था, बट ये जो इंग्लैंड है इससे नहीं होता था, ठीक है। थर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में बंदरगाह कहाँ पाया जाता है। दोस्तों ये जो बंदरगाह है ये कहाँ पर पाया गया था, तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि जो लोथल है ये बंदरगाह के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस था, काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध था और ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करें दोस्तों लोथल, तो ये जो लोथल है ये कौन सा राज्य में स्थित है, तो गुजरात राज्य में स्थित है, ठीक है। कालीबंगा की बात करें दोस्तों तो ये जो कालीबंगा है ये कहाँ पर स्थित है, तो ये राजस्थान में स्थित है। मांदा की बात करें तो मांदा कहाँ पर स्थित है, तो जम्मू कश्मीर में स्थित है, ठीक है। फोर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सर्वाधिक पूजनीय कौन था। दोस्तों ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में इनमें से सबसे अधिक किससे पूजा जाता था, ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों ये मातृ देवी है, ये इसकी सबसे अधिक पूजा होती थी। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टीन क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ। दोस्तों ये विशाल स्नानागार का जो साक्ष्य मिला है वो इनमें से कौन सा शहर से मिला था, यह आपसे क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो दोस्तों विशाल स्नानागार की बात करें तो मोहनजोदड़ो से दोस्तों विशाल स्नानागार का साक्ष्य मिला था। Option number C, option number B सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। मोहनजोदड़ो की बात करें दोस्तों तो इसका जो खोज है वो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा, जा सकता है कि मोहनजोदड़ो का खोज किसने किया, तो राखल दास बनर्जी, कब, तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। बात करें हड़प्पा की, तो हड़प्पा का जो खोज है दोस्तों वो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था, ठीक है, जो कि पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में स्थित है। वहीं मोहनजोदड़ो की बात करें तो यह पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन सिक्सटीन में क्या पूछा गया दोस्तों कि सिंधु सभ्यता में शिल्प कला में सर्वोत्कृष्ट धातु कांसे की नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली। दोस्तों जो कांसे की धातु की जो मूर्ति का जो साक्ष्य मिला वो इनमें से कौन से शहर से मिला ये आपको बताना, ठीक है। तो ये जो साक्ष्य मिला था दोस्तों वो मोहनजोदड़ो से मिला था। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन सेवनटीन में क्या पूछा गया आपसे कि एस आर राव द्वारा 1955 में किस स्थान का उत्खनन कार्य आरंभ हुआ, ठीक है। ये जो एस आर राव के द्वारा उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में इनमें से कौन सा स्थल की उत्खनन कराया गया, option A Harappa, B A Kalibangan, C A Lothal या फिर धोलावीरा, ठीक है। तो सेवनटीन का जो सही आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, लोथल का खोज करा उत्खनन कराया, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एटीन में दिया गया जो कि काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है कि किसे मृतकों का टीला कहा जाता है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि मृतकों का टीला जो है वो मोहनजोदड़ो को कहा, कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर मोहनजोदड़ो, ठीक है, जो कि सिंधी भाषा का एक महत्वपूर्ण शब्द है और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो मृतकों का टीला ही होता है, ठीक है। इसकी खोज किसने किया, तो राखल दास बनर्जी, कब, उन्नीस सौ बाईस में।
अगला क्वेश्चन नाइनटीन में जो कि पूछा गया कि मैंने आपको बताया कि मोहनजोदड़ो की खोज कब की गई, तो उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में मोहनजोदड़ो का खोज किया गया। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि हड़प्पा की खोज किसने की थी? दोस्तों जो हड़प्पा की खोज है वो दयाराम साहनी के द्वारा उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में किया गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही आंसर होगा, दयाराम साहनी। ट्वेंटी वन क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि सिंधु सभ्यता की अधिकांश मुहरों का आकार कैसा था? दोस्तों वहाँ के जो अधिकांश मुहरे थे उनका आकार वर्गाकार में भी पाया गया, चौकारों में भी पाया गया। तो ऑप्शन सी सही आंसर होगा, ये और बी दोनों, ठीक है। ट्वेंटी टू में क्या बोला जा रहा है कि ढोलावीरा पुरा स्थल का उत्खनन सर्वप्रथम कब आरंभ किया गया? दोस्तों ये जो ढोलावीरा का जो उत्खनन कराया गया, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत खोजा गया एक प्रमुख शहर था, इसका जो उत्खनन कार्य है ये कब प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों उन्नीस सौ नब्बे में इसका उत्खनन कार्य प्रारंभ हुआ। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि हड़प्पा में मृत भांड मुख्यतः कौन से रंग के थे? दोस्तों जो हड़प्पा में मृत भांड का साक्ष्य मिला ये कौन से रंग के थे? ठीक है, तो दोस्तों ये जो है वो लाल और गुलाबी रंग के थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि हड़प्पा की खोज कब हुई? काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन दोस्तों, जो हड़प्पा की खोज है वो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी के द्वारा किया गया, ठीक है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि हड़प्पा वासियों किस वृक्ष की उपासना करते थे? दोस्तों जो हड़प्पा सभ्यता के लोग हैं ये कौन से वृक्ष की उपासना करते थे? तो आप सभी को पता होगा कि पीपल वृक्ष की इन सभी लोग उपासना करते थे। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि डेल्स ने बालाकोट में किस वर्ष उत्खनन कराया? दोस्तों ये जो डेल्स है जो कि बालाकोट में उत्खनन कराया था, तो कौन से ईस्वी में उत्खनन कराया था? तो देखिए जो डेल्स है वो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में उत्खनन कराया था। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया दोस्तों कि कालीबंगा पुरा स्थल का उत्खनन सर्वप्रथम किसके द्वारा आरंभ किया गया? दोस्तों जो कालीबंगा का उत्खनन जो है वो सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तो ट्वेंटी सेवन का जो सही आंसर है दोस्तों वो जो ऑप्शन नंबर डी, ये तथा बी दोनों, ठीक है, बीपी लाल और बी के थापर, इन दोनों के द्वारा दोस्तों कालीबंगा का उत्खनन कराया गया। और बात करें जो कालीबंगा है ये कहाँ पर स्थित है, तो आप सभी को पता होगा कि राजस्थान में, ठीक है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन क्या बोला है कि लोथल तथा रंगपुर से किसकी खेती के प्रमाण मिले? दोस्तों ये जो लोथल तथा रंगपुर है जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत खोजा गया एक प्रमुख शहर है, इनसे कौन सा खेती का साक्ष्य मिला? ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों बाजरे की दाने का साक्ष्य मिला था। ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है कि अमेरिकी दल द्वारा हड़प्पा में उत्खनन कब आरंभ हुआ? दोस्तों ये अमेरिकी दल है, इसके द्वारा जो है और हड़प्पा में उत्खनन कब किया गया? तो ट्वेंटी नाइन का सही आंसर होगा नाइनटीन एटी सिक्स, ठीक है, उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में।
अगला क्वेश्चन जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक उल्लेखनीय स्मारक है, ठीक है, सबसे अधिक उल्लेखनीय स्मारक, फेमस स्मारक कौन है? तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बृहद स्नानागार, ठीक है, जो कि मोहनजोदड़ो से मिला था, ठीक है। स्नानागार दोस्तों का जो साक्ष्य है वो मोहनजोदड़ो से मिला था, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने टोटल तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कर लिए और आप तीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही से कर पाए प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और दोस्तों यदि आप CUET एग्जाम में डोमेन पेपर में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन पर प्रेस कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल के माध्यम से आपका हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि CUET एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, हर एक चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा दिया जाए, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन लोगों को दिल से धन्यवाद, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले।